ले जनाब, इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म हुई। अब हम यूज़ करने वाले हैं LangChain, OpenAI की API, Hugging Face की API to do some kind of tasks inside Jupyter Notebook, और Jupyter Notebook को हम यूज़ करेंगे इनसाइड VS Code। ये जो हमारी वीडियो है ये छः माह के कोर्स का पार्ट है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। ये टोटली फ्री कोर्स है and it will be free until April 2024। उससे पहले जो इसमें इनरोल होके इसे फिनिश कर लेते हैं, आपके लिए सबके लिए फ्री है। और, अ, रही बात इस कोर्स के अंदर हम क्या-क्या कर रहे हैं, तो प्लीज़ कंटेंट को देखें जाके। छः माह का पूरा कोर्स है और डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, टोटल urdu और hindi के अंदर है। Let's jump into our coding system now. यहाँ पे हमने जो LangChain का पूरा प्रैक्टिस करनी है उसके लिए एक नई नोटबुक मैं बनाता हूँ। इसको मैं नाम देता हूँ LangChain प्रैक्टिस। ठीक है जी, हमने पिप इंस्टॉल, दो लाइब्रेरीज इंस्टॉल करनी है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ दोनों। पहली है जी हमारे पास पिप इंस्टॉल LangChain, ठीक है जी, ये हमारे पास पहली लाइब्रेरी है। और दूसरी हमारे पास है पिप इंस्टॉल OpenAI, ठीक है। ये दो लाइब्रेरीज हमने इंस्टॉल करनी है, एक मैंने कर ली है, मैं दूसरी आपके सामने करता हूं ताकि आपको समझ आ जाए कि किस तरीके से ये काम होता है। पिप इंस्टॉल OpenAI, मैं जैसे इसको क्लिक करता हूँ OpenAI की लाइब्रेरी को, it will be installed here. और क्योंकि मैं ये इन्वायरमेंट साहब जो हैं आज मैंने चेंज किए हैं, स्ट्रीमलिट इन्वायरमेंट किया है, and inside that we are working on this notebook. Let's see, हमारे पास I P Y kernel भी इसमें साहब अब इंस्टॉल हो रहा है, but it's fine, we can wait a little bit. अच्छा जी, हमारे पास OpenAI की जो लाइब्रेरी है वो इंस्टॉल हो गई है। एक हमने और लाइब्रेरी इंस्टॉल करनी है which I am going to write down here, क्योंकि हमारा काम जो है आज वो तीन लाइब्रेरीज का है। तीसरी है हमारे पास pip install Hugging Face hub. हमने Hugging Face Hub को भी इंस्टॉल करना है। एंड लेट मी सी, यहाँ पे मैं लिखता हूँ pip install hugging face underscore hub, ये भी मैं इंस्टॉल करता हूँ यहाँ पे। We need these three libraries, और जैसे हमारे पास ये तीन की तीन लाइब्रेरीज हो जाएंगी, LangChain और बाकी दोनों, and then we can actually see कि हम APIs का यूज़ कैसे कर सकते हैं। ठीक है, अब मीन वाइल ये इंस्टॉल हो रही हैं तो मैं अपनी API की जो है उसको ले आता हूँ, and then we can use that API key.
Test API. मैं वैसे ही API की बना रहा हूँ दोनों की जब तक ये इंस्टॉल हो रहा है, जैसे आपको मैंने सिखाया है, तो आपने वैसे ही API की बना लेनी है। API की बनाने के बाद आई एम बैक here, यहाँ पे मैंने इंस्टॉलेशंस कर रही हैं। अब पहला काम क्या करना है आपने, आपने यहाँ पे लाइब्रेरी इंपोर्ट करनी है। लाइब्रेरी, बल्कि मैं एक ही कोड के अंदर लिख देता हूँ आपको, बजाय इसके कि हम ज़्यादा टाइम इस पर सर्व करें। So it would be easier for us to understand कि किस तरीके से ये काम होता है। सो हम यहाँ पे लिखते हैं from LangChain under dot L L Ms, from LangChain dot L L Ms import OpenAI, ठीक है, एंड then import O S. ये इन दोनों को रन करके देखते हैं, अगर ये रन कर पड़े इसका मतलब everything is working fine here. अगर रन नहीं करेंगे then there is something wrong. It's still working, still loading, yes it's working fine. जब ये टिक का निशान आ गया इसका मतलब है इट्स वर्किंग फाइन। नाउ ले जनाब, इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म। अगेन इन्वायरॉन हमने बनाना है यहाँ पे, और ओ एस इन्वायरॉन के अंदर हमने ओपन API की की देनी है, ठीक है। यहाँ पे आपकी ओपन AI की की आनी है, मैंने जो बनाई है वो मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ ताकि आप सबको पता चल जाए कि किस तरीके से हमारे पास ओपन AI की की यहाँ पे आती है। ओपन AI की की आपने यहाँ पे पेस्ट कर देनी है, मैंने भी कर दी जनाब पेस्ट, तो मेरे पास ओपन AI की की आ गई है। अब हमने क्या करना है, हमने इसको एल एल एम के अंदर सेव करना है। अब इसको मैं एल एल एम ही सेव कर ले, बल्कि OpenAI underscore L L M के एक ऑब्जेक्ट के अंदर सेव करता हूँ एल एल एम। तो ये मेरे पास ओपन AI का ऑब्जेक्ट आ गया, और यहाँ पे टेम्परेचर वगैरह आप सेट कर सकते हैं, which I am gonna put point nine. ये टेम्परेचर क्या होता है, वेरिएशन इन द टेक्स्ट जो आपको मिलती है, ठीक है। और यहाँ पे जो मॉडल नेम है, मॉडल नेम है वो आपको पता चल जाएगा जब आप कोई भी API यूज़ करते हैं। यहाँ पे टेक्स्ट डैश दा विंची होगा dash zero zero three, but we can confirm that. ठीक हो गया जी। ये हमारे पास चीज़ आ गई कि हमारे पास, अ, जो हमारा, अ, टेम्परेचर हो गया सेट, हमने ओपन AI को सेट कर दिया। And now we can write down our text. तो मैं यहाँ पे टेक्स्ट लिखता हूँ, ठीक है। टेक्स्ट लिखने के बाद मैं यहाँ पे ऐड करता हूँ what is the meaning of life, ठीक है। फिर हमने क्या करना है, यहाँ पे प्रिंट लिख के और L L M OpenAI OpenAI LLM, और उसके आगे हमने टेक्स्ट दे देना है, ठीक है। So as simple is that. Let's see, हमारे पास यहाँ पे लाइब्रेरीज इंपोर्ट की हमने, यहाँ पे हमने अपनी OpenAI की की दे दी, यहाँ पे हमने अपना जो OpenAI का टेम्परेचर और मॉडल वगैरह सेट करना है कर सकते हैं, वरना मैंने डिफ़ॉल्ट मॉडल रखा हुआ है। और यहाँ पे मैं टेक्स्ट देता हूँ कोई भी, एट द एंड ये वाला मॉडल टेक्स्ट के ऊपर हम फिट करते हैं एंड एट द एंड हमें आंसर मिल जाता है। हमने पूछा what is the meaning of life. The meaning of life is a philosophical and existential question that has been pondered by humans for centuries. तो ये पूरे का पूरा सेंटेंस लिखा आ गया, ठीक है। And this is how you can change different kind of wording. तो मैं यहाँ पे इसको दोबारा से रन करता हूँ तो मेरी OpenAI की API यूज हो रही है यहाँ पे, ठीक है। अब आप देखें हमारे पास टेम्परेचर की बेस पे डिफरेंट किस्म का आंसर आया। अगर मैं इसको टेम्परेचर को 0.5 कर देता हूँ, I will have different kind of answer. तो काम क्या हो रहा है, चैट जीपीटी की जो OpenAI की जो API हमने यूज़ की है OpenAI की, उसकी बेस पे हम आंसर ले रहे हैं। And this is how you can do a lot of things. यहाँ पे आपको समझ आ गई कि किस तरीके से हम OpenAI की API को यूज़ करके उससे काम ले सकते हैं, ये 4-5 लाइनों के कोड के अंदर। और आप बाय द वे यहाँ से शो लाइंस भी कर सकते हैं। तो ये मैंने 6 लाइनें लिखी हैं and I can have an answer. अब मैं यहाँ पे एक और चीज़ लिखता हूँ, what is the capital of Pakistan. Let's see हमारे पास आंसर आता है कि नहीं। आ गया, the capital of Pakistan is Islamabad. And then this is one of the text. आप इसको जब एक ऐप के अंदर कन्वर्ट करते हैं तो हिस्ट्री भी मेंटेन होती है LangChain के थ्रू, कॉन्टेक्स्ट भी मेंटेन होता है, and then you can do a lot of other things as well, ठीक है। अब इसके अलावा अब हम HuggingFace को यूज़ करके देखते हैं। HuggingFace, HuggingFace की API को भी हम ऐसे यूज़ करेंगे। मैं यहाँ पे, अ, from LangChain import HuggingFace इस तरीके से हम कर लेंगे। एंड देन हमने यहाँ पे LLM इसका बना लेना है HuggingFace का। सो हम यहाँ पे LLM का नाम दे देते हैं HuggingFace Hub के थ्रू। रेपो ID हमने T F dash five, T F five dash, T five dash base दे दिया क्योंकि ये छोटा मॉडल है, वी कैन यूज़ दैट। टेम्परेचर हम दे सकते हैं, मैक्सिमम लेंथ दे सकते हैं। सो टेम्परेचर 0.9 में रख देता हूँ, मैक्सिमम लेंथ 64 मैंने रख दी। और हम यहाँ पे we can translate English to German, how old are you. तो ये हमारे पास एक सेंटेंस है which can be translated using this model. और इसके अंदर अब हमें API डालने की ज़रूरत है because we need that API, otherwise ये काम नहीं करेगा। आई एम श्योर ये ऐसे काम नहीं करेगा, but we can try without API। Let's see क्या बनता है।
क्या आंसर आता है जी? Let's see. Did not find HuggingFace API token, नहीं मिला। So we need to add that obviously. So उसके लिए हम क्या करेंगे, इंपोर्ट ओएस, वही चीज़ जो पहले की थी, और यहाँ पे हम उसकी API की डालेंगे। हगिंग फेस इसको अपना नाम भी दे सकते हैं, तो मैं यहाँ पे इसको HuggingFace API token बोल देता हूँ ताकि हमारे पास रहे। और यहाँ पे हमने हगिंग फेस का API टोकन जो है वो देना है। मैं हगिंग फेस पे वापस जाता हूँ, अपनी की जो है वहाँ से कॉपी करता हूँ and then come back and paste it here. Let's run this now. अब आप चेक करें हमारे पास यहाँ पे ये सारा प्रोसीजर चल रहा है। टी क्यू डी एम हमारे पास वार्निंग उसने दी है कि auto notebook import T Q D M as notebook T Q D M. ये कोई मसला है क्योंकि इसकी कोडिंग के अंदर, because I am using this MacBook, तो अक्सर औकात ये मसला करता है। So this is how you can use the API from here. और आपने API को इन्वायरन के अंदर सेव किया एंड नाउ यू सी यहाँ पे ट्रांसलेट होके आ गया जी वी आल्ट बिस्ट डू, आप कितने ओल्ड हैं, ठीक है। So this is how you can actually find it out. German की बजाय मैं इसको फ्रेंच में करता हूँ, it will take some time, लेकिन यहाँ पे आ रहा है कोयल आगे it is voice, I don't know, I can not even write it down, ठीक है। So this is how you can actually work with things. मैं यहाँ पे जर्मन में कर देता हूँ दोबारा से। और कभी कभार ए पी आईज में कुछ प्रॉब्लम्स भी आते हैं, मैं आपको मिसाल देता हूँ अभी। हाउ ओल्ड आर यू की बजाय मैं लिखता हूँ हाउ यंग आर यू, देखना ज़रा, वी यंग बिस्ट डू, ठीक है। अब अगर मैं इसको urdu के अंदर करूँगा, probably it will not give me an answer like I asked. देखा, urdu वी युंग बिस्ट डू। यहाँ पे अगर मैं इटालियन लिखता हूँ, अगेन वी यंग बिस्ट डू, इट्स स्टिल स्पीडिंग आउट जो हमारे पास मेन था, फ्रेंच के लिए सही कर रहा है। इसका मतलब क्या है कि टी एफ डैश बेस के अंदर जाके हमें देखना पड़ेगा कि how we need to write the name of second language. It could be कि यहाँ पे जो हमने लिखा है फ्रेंच, वो फ्रेंच सही लफ्ज़ों में लिखा हो, वहाँ पे urdu लिखना है तो हमें urdu में लिखना पड़े, या हमें hindi लिखना है तो वो भी hindi में लिखना पड़े। अगर हमने जर्मन लिखना है तो वो हो सकता है कि वो जर्मन ही हो, लेकिन दूसरी लैंग्वेजेस के स्पेलिंग मेरे पास गलत आ रहे हों, इटालियानिश लिखना हो या any anything could it, it could be. So we need to check that into our model. तो ये हमने हगिंग फेस और OpenAI दोनों की API कीज़ को यूज़ करके ये काम किया। You can create your own API keys and you can work with this app. ठीक है जी, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया कैसे काम करना है, and it's very easy, believe me, ये कोई मुश्किल काम नहीं है। ठीक है, अब यहाँ पे मैं इसी के अंदर ये लार्ज लैंग्वेज मॉडल हमने दिया है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं लिखता हूँ ये L L M, can Barack Obama have a conversation with George Washington. मैं इसको रन करता हूँ, लेट्स सी। Kann Barack Obama ein Gespräch mit George Washington führen? समझ आई बात की? तो अब उसको पता चल गया कि मैंने यही काम करना है और वो उसको जर्मन वाला सेव हो गया उसके अंदर। तो ये हमारे पास जर्मन चल रही है, right. So we, we can set once कि हमारा मॉडल जो है वो किस तरीके से काम करेगा, and then we can find similar answers for the upcoming everything. तो हमारे पास ये चीज़ें स्टोर भी हो जाएंगी, ठीक है। अच्छा जी, ओके। तो ये एक सिंपल यूज़ था ए पी आईज़ का। अब मैंने क्या किया हुआ है, मैंने यहाँ पे आपकी आसानी के लिए मैंने कुछ नोटबुक्स रखी हैं यहाँ पे, which I downloaded from somewhere. तो एक तो LangChain की है विच यू कैन एक्सप्लोर, और आप इस पूरी की पूरी नोटबुक को अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि कैसे इंस्टॉलेशन करनी है, हाउ यू कैन रन, और इसमें कुछ एरर्स हैं, you need to remove those errors. Second, LangChain की कुक बुक नंबर 1, इसमें LangChain का सारा प्रोसीजर पड़ा हुआ है which you have to do and understand. LangChain की कुक बुक 2, ये इसका भी प्रोसीजर सारा यहाँ पे पड़ा हुआ है। If you really want to master LangChain, तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट ये है कि दो ये वाली नोटबुक और ये ज़ीरो, इसको मैं ज़ीरो टू अंडरस्कोर LangChain, इसको मैं ज़ीरो थ्री अंडरस्कोर LangChain और इसको ज़ीरो फोर अंडरस्कोर LangChain। तो ये जितनी भी LangChain के अंदर इस फोल्डर के अंदर नोटबुक्स पड़ी हैं, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इन पे प्रैक्टिस कीजिएगा। मैं अभी आपके सामने ये पुश कर देता हूँ गिटहब के ऊपर और मैं इनको लिख देता हूँ LangChain नोटबुक्स। ये अभी आपके सामने आ जाएंगी। आपसे रिक्वेस्ट ये है कि इन नोटबुक्स के लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, गिटहब रेपोजिटरी का लिंक, वहाँ पे LangChain के फोल्डर के अंदर जाइएगा, यहाँ वहाँ पे जाके आपके पास ये सारी नोटबुक्स अवेलेबल होंगी। इन पे प्रैक्टिस, प्रैक्टिस करें, सॉरी फॉर दैट। प्रैक्टिस करने के बाद आपको समझ आएगी कि how you can use the power of A P Is in utilizing LangChain inside some kind of apps जो हम बनाने वाले हैं। अब जो हमारा अगला लेक्चर होगा वो होगा स्ट्रीमलिट के ऊपर कि स्ट्रीमलिट क्या होती है, किस तरीके से चलती है, और उससे आगे फिर हम ऐप्स को बनाने की तरफ मुतवज्जो होंगे और हम तकरीबन 10 से 15 वेब एप्लीकेशंस बनाने वाले हैं to showcase your data science portfolio. और इंशाल्लाह वो 10 से 15 ऐप्स बहुत ही आसान होंगी विया स्ट्रीमलिट्स। फिर हम उनको डिप्लॉय करेंगे ऑन स्ट्रीमलिट अकाउंट, या हम हिरोकू पे डिप्लॉय करेंगे, या हम देखेंगे कि हमारे पास ए डब्ल्यू एस यानी कि अमेजॉन वेब सर्विसेज का अकाउंट अगर अवेलेबल हुआ तब तक तो हम उस पर डिप्लॉय करेंगे।
एंड इंशाल्लाह आप देखेंगे कि ये सब कुछ बहुत आसान तरीके से होने वाला है। और बिलीव मी, सिर्फ आपको, अ, क्यूरोसिटी होनी चाहिए आपके अंदर। We are going to teach you इंशाल्लाह ईच एंड एवरीथिंग। यहाँ तक के लिए सुनने का शुक्रिया। लाइक कर दिया करें अगर आप वीडियो को देख रहे हैं, it helps us and I appreciate a lot कि अगर आप लाइक करते हैं। दूसरा, सब्सक्राइब कर दें चैनल को अगर आपने नहीं किया अभी तक, और ये आपके लिए सेलिब्रेशन है। जो लोग अभी तक टिके रहे हैं लेक्चर सुनने के लिए, उनके लिए हम अस्तबाजी भी करते हैं, ठीक है, फायरवर्क्स। अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।